Friends, welcome back to my channel. In this video we are going to discuss international boundaries. Okay, so uh, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन से हिट होते हैं। सो, अगर आप इस वीडियो को अच्छे से देखते हैं तो मे बी अपने एग्जाम में आप एक से दो तीन क्वेश्चन तक कम से कम कर पाओ, बिकॉज दो तीन क्वेश्चन हर बार इससे आते हैं और ये आपके जनरल नॉलेज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी हेल्पफुल है। ठीक है, सो द फर्स्ट है कि the name of the line Durand line. ठीक है, ये किसके किसके बीच में जो लाइन है डुरांड लाइन किसके किसके बीच में, ये लाइन होती है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो लाइन है इसको कहते हैं डुरांड लाइन। ठीक है, मैकमोहन लाइन किसके किसके बीच में, ये मैकमोहन लाइन जो होती है इंडिया एंड चाइना के बीच में जो लाइन है उसको हम कहते हैं मैकमोहन लाइन। ठीक है, और अगला है Radcliffe line. Radcliffe line किस किस के बीच में होती है, रेड क्लिफ लाइन होती है इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच की जो लाइन है उसको हम रेड क्लिफ लाइन के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, सेवनटीन पैरेलल, जो सेवनटीन पैरेलल है वो किसके किसके बीच में, सेवनटीन पैरेलल जो है ये North Vietnam and D Vietnam के बीच में है, इसको कहते हैं हम सेवनटीन पैरेलल। ठीक है, एग्जाम में ये ज़रूरी नहीं कि इंडिया के ही लाइंस के बारे में आपसे पूछा जाए, इंटरनेशनल लाइंस के बारे में भी आपसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जो अगला है वो है the name of the line twenty fourth parallel line. ये जो ट्वेंटी फोर्थ पैरेलल लाइन किसके किसके बीच में है, तो ये twenty fourth parallel line India and Pakistan के बीच में आती हैं। ओके, उसके बाद जो थर्टी एथ पैरेलल लाइन है ये किस किस के बीच में आती है, ये North Korea and South Korea के बीच में जो लाइन्स जाती हैं उसे कहते हैं thirty eighth parallel line. Okay, the name of the line four forty nine parallel line, forty nine parallel line किस किस के बीच में है, तो ये यूएस और कनाडा के बीच में जो डिवाइडेशन की लाइन है उसको कहते हैं हम फोर्टी नाइन पैरेलल लाइन। ठीक है, उसके बाद हैंडबर्ग लाइन किस किस के बीच में है, हिंडबर्ग लाइन जो है वो है जर्मनी और पोलैंड के बीच में हिंडबर्ग लाइन है। ओके, उसके बाद Gneisenau line between, Gneisenau line किसके बीच में, ऑर्डर नेसिन लाइन ये होती है जर्मनी एंड पोलैंड के बीच में जो लाइन जाती है उसे कहते हैं नेसिन लाइन। अगर आप लोग चाहते हो, अभी क्योंकि टाइम बहुत ही कम रह चुका है, सो अगर आप चाहते हो कि नोट्स परचेस करना और अपनी तैयारी और अच्छे से करना तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो भी ACC के रिलेवेंट नोट्स हैं वो यहाँ पे आपको दी जाती हैं और यहाँ पे कोई भी ऐसा चीज़ नहीं कि जो कि कंटेंट के अलग से मिले आपको। ठीक है, बिकॉज अगर आप अरिहंत की किताब पढ़ते हो तो मैक्सिमम आप thirty to forty percent cover up कर सकते हो। मैं ये नहीं कहता कि आप अरिहंत की किताब से पढ़ के पास नहीं हो पाओगे, बट अगर आप चाहते हो अच्छा स्कोर करना, आगे Y L C, P D P कहीं अच्छी जगह करना चाहते हो तो उसके लिए बेस्ट चीज़ होगी। और क्या होता है, इससे आपका बूस्टअप थोड़ा बना रहता है। So if you want to purchase note so you can contact on this number. Okay, thereafter Maginot line between, Maginot line between is in Germany and France. This line is between Germany and France. They divide Germany and France. Okay, thereafter Siegfried line. Siegfried line is between Germany and France also. Okay, there is a two names of that. So these are the some important international boundary lines. So if you like this video, please do like, subscribe my channel, and thanks for watching my video. Jai Hind.